Hello friends, welcome back to E education channel. So friends, आप देख सकते हैं एम्स एग्जाम 2024 जिसमें कि नर्सिंग ऑफिसर्स के लिए वैकेंसी जारी किया गया है। सेवन्थ फेज का ये एग्जाम है। क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, क्या आपका इसमें syllabus रहेगा, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, ये मैं आपको बताता हूँ और फुल डिस्कशन होगा बट शॉर्ट में। ओके, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और ये पंद्रह इंडिया में जितने एम्स हैं, पंद्रह डिफरेंट डिफरेंट एम्स में, दिल्ली से लेके भुवनेश्वर से लेके मुंबई वाला, like each and every AIIMS में यहाँ पर वैकेंसी जारी किया गया है, राइट। ये बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी है, बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, है ना। अब क्या प्रॉब्लम है ये मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, All India Institute of Medical Sciences New Delhi जो हेड ऑफिस है वहां पर रिक्रूटमेंट जारी किया गया है, राइट, जिसमें कि आपका यहाँ सैलरी पैकेज जो है thirty four hundred eight thirty four thousand eight hundred, grade pay forty six hundred का, ग्रुप बी का जॉब है, तो अच्छी खासी आपको अलाउंसेस भी यहाँ पर मिलेंगे। अब यहाँ पर देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। फर्स्ट कैंडिडेट जो कि बीएससी ऑनर्स नर्सिंग किया है या बीएससी नर्सिंग किया है तो वो डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है बीएससी पोस्ट सर्टिफिकेट या post basic BSc nursing from Indian Nursing Council और लाइक स्टेट नर्सिंग काउंसिल रिकॉग्नाइज। तो एक इंडिया नर्सिंग काउंसिल है, इंडियन नर्सिंग काउंसिल और स्टेट नर्सिंग काउंसिल, इस दोनों से रजिस्टर, दोनों में से किसी एक से रजिस्टर्ड होने चाहिए, ठीक है। और registered as a nurses midwife with state या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल, ठीक है। तो बीएससी अगर है और रजिस्टर्ड है स्टेट से या इंडियन नर्सिंग काउंसिल से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन क्या है यहाँ पर, दूसरा ऑप्शन है अगर आपने डिप्लोमा किया है जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी रजिस्ट्रेशन स्टेट और सेंट्रल दोनों में से किसी एक में से चाहिए। और यहाँ पर दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है अगर आपने डिप्लोमा किया है तो बीएससी के लिए एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। पचास बेडेड हॉस्पिटल में है, आ, ये जो एक्सपीरियंस है कम से कम 50 बेडेड हॉस्पिटल में होना चाहिए पैन इंडिया कहीं पर भी, ठीक है। तो तब आप डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप अप्लाई नहीं कर सकते। एज जो है यहाँ पर एज है 18 से 30, राइट। अब यहाँ पर गाइस प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर तीन हजार रुपया एप्लीकेशन फी है, right. So general and OBC के लिए, SC ST economic weaker section के लिए चौबीस सौ रुपया है और पर्सनल डिसेबल कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं है। अब रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो है दो पार्ट में कंप्लीट होगा आपका। तो पहला एग्जाम सितंबर में होगा, पंद्रह सितंबर को संडे को, और मेंस एग्जाम जो है चार अक्टूबर को फ्राइडे को होगा। तो क्विकली एग्जाम कराने जा रही है गवर्नमेंट, राइट। इक्कीस अगस्त लास्ट डेट है अप्लाई करने का, है ना। अब यहाँ पर देखेंगे गाइस इनका जो सिलेक्शन प्रोसेस है अच्छा, एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा आपको। एज रिलैक्सेशन में जैसे कि एस सी एस टी को 5 ईयर, ओबीसी को 3 ईयर, ये एज रिलैक्सेशन तो मिलेगा ही। ओके, पैन इंडिया कैंडिडेट को, इसमें स्टेट का तो है नहीं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है तो राइट, तो सभी को मिलेगा, हर एक स्टेट कैंडिडेट को। प्री एग्जाम जो है जिसमें कि 90 मिनट का एग्जाम होगा, प्री एग्जाम, जिसमें कि 100 क्वेश्चंस रहेंगे, 20 नंबर का जो है आपका जनरल नॉलेज और एप्टीट्यूड रहेगा, 80 नंबर का जो है नर्सिंग से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा, 1/3 निगेटिव मार्किंग रहेगा, ठीक है। सो अब यहाँ पर जो अगर आप क्वालिफाई होते हैं तो 5 गुना ज़्यादा कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा सेकेंड एग्जाम के लिए, ठीक है। तो जिसमें कि 160 क्वेश्चन रहेगा और आपको 180 मिनट मिलेंगे, 3 घंटे आपको मिलेंगे 160 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। ये पूरी तरह जो है नर्सिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पर रहेगा। ओके, सो दैट्स इट। तो आप अप्लाई कीजिए, अगर कोई भी डाउट होता है तो ज़रूर पूछिएगा। यहाँ पर फुल syllabus दिया गया है, तो एम्स में जाएंगे, यहाँ पर देखेंगे AIIMS exam dot A C dot in, तो यहाँ पर जाके आपको पूरा डिटेल मिल जाएगा। मैं आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूँगा। So good luck for the exam. कोई हेल्प चाहिए तो डेफिनेटली पूछिए, मैं आपका डेफिनेटली हेल्प आउट करूँगा। Good luck, thanks for watching this video, thank you.